हेलो दोस्तों, मेरा नाम है यश। स्वागत है आपका मेरे चैनल the trailer में। ये कहानी है कनाडा के टोरंटो पियर्सन एयरपोर्ट की, जहां एक चोर सन उन्नीस से सन 2000 के बीच 15 साल तक उस एयरपोर्ट से चोरियां करता रहा और पुलिस भी इन 15 सालों में उस तक नहीं पहुंच पाई। उसने अपनी इन चोरियों को इतनी सफाई से अंजाम दिया कि पुलिस हर सीसीटीवी फुटेज, हर एंगल को खंगालती रही। यहाँ तक कि पुलिस ने अपने अंडरकवर एजेंट भी इस चोर को पकड़ने के लिए लगा दिए, मगर फिर भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन पंद्रह सालों में उसने जो भी सामान चोरी किया, उसकी कीमत चार मिलियन डॉलर तक पहुंच गई, जिसकी कीमत आज के ज़माने के हिसाब से लगभग तैंतीस करोड़ बनती है। तो आखिर कौन था ये चोर, कैसे इसने इन चोरियों को अंजाम दिया और आखिर ये पुलिस के हाथ कैसे लगा, ये जानकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। कहानी शुरू होती है पियर्सन एयरपोर्ट से, जो कनाडा का सबसे बड़ा और सबसे बिजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और इसी वजह से इस एयरपोर्ट के पास सबसे बड़ा कार्गो टर्मिनल है, जहां दिन भर में हज़ारों शिपमेंट का आना जाना लगा रहता है और ये सिलसिला चौबीसों घंटे लगातार चलता रहता है। इस कार्गो टर्मिनल में दुनिया की लगभग हर चीज़ मौजूद थी, खाने पीने से लेकर कपड़ों तक और इलेक्ट्रॉनिक्स से लेकर हर कीमती सामान, हर चीज़ इस टर्मिनल से ही होकर गुजरती थी। इसीलिए पियर्सन एयरपोर्ट ने वहाँ की सिक्योरिटी में लगभग 100 पुलिस वाले और 20 पुलिस डॉग्स को लगा रखा था। वहाँ की सिक्योरिटी इतनी टाइट थी कि अगर वहाँ कोई चोरी भी करना चाहे तो फ़ौरन पकड़ा जाएगा। और यही वजह थी कि कई छोटी मोटी चोरियां करने की वजह से वहाँ कई वर्कर या तो नौकरी से निकाल दिए गए थे या उन्हें जेल भेज दिया गया था। मगर इतनी टाइट सिक्योरिटी होने के बाद भी एक शख्स था जो इस कार्गो टर्मिनल से लगभग पंद्रह साल तक चोरियां करता रहा और एक 1600 डॉलर महीने कमाने वाले मामूली वर्कर से एक मिलियनेयर बन गया। हालांकि इस चोर ने अपनी चोरियों की शुरुआत सन उन्नीस से कर दी थी, मगर पियर्सन एयरपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इसकी भनक उन्नीस सौ बानवे में लगनी शुरू हुई। ये बात काफ़ी चौंकाने वाली थी कि ये चोरियां पिछले सात से हो रही थी और एयरपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन को अब शक होना शुरू हुआ था कि उनके कार्गो टर्मिनल से कीमती सामान गायब हो रहा है। छानबीन करने पर यह पता चला कि उनके कार्गो टर्मिनल से कैमराज, हार्ड डिस्क, कंप्यूटर और साथ ही साथ कई कीमती सामान भी गायब हैं, जिनकी कीमत लगभग तीन मिलियन डॉलर के आसपास है। ये देखकर उनके पैरों तले ज़मीन सरक जाती है और एयरपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस फ़ौरन हरकत में आते हैं और अपनी तहकीकात शुरू करते हैं। पर पुलिस को एक सवाल बार बार परेशान कर रहा था और वो ये था कि आखिर ये चोर इतनी टाइट सिक्योरिटी के बाद भी एयरपोर्ट से कैसे निकल जाते हैं, वो भी बिना किसी को शक हुए और बिना किसी को पता चले, क्योंकि वहाँ की सिक्योरिटी इतनी टाइट थी कि एयरपोर्ट के हर कोने में सीसीटीवी कैमराज लगे हुए थे और वहाँ के गार्ड्स भी बिना आईडी कार्ड चेक किए किसी को भी ना तो कार्गो टर्मिनल के अंदर जाने देते और ना ही बाहर। पुलिस ने अपनी तहकीकात के दौरान सिक्योरिटी डबल कर दी। अब कार्गो टर्मिनल में काम करने वालों की आईडी के साथ साथ उनकी पॉकेट, उनके लंच बॉक्स और उनके बैग्स भी चेक किए जाने लगे और साथ ही साथ नए सीसीटीवी कैमरास भी इंस्टॉल किए गए, जिन पर चौबीसों घंटे नज़र रखी जाने लगी। मगर ना तो ये चोरियां रुकी और ना ही पुलिस के हाथ कुछ लगा और इसी तरह सालों तक इस कार्गो टर्मिनल से कीमती सामान गायब होता रहा।
चूँकि कार्गो टर्मिनल बहुत बड़ा था, इसीलिए वहाँ हज़ारों शिपमेंट्स रोज़ आते जाते थे और नब्बे के दशक में इन्वेंट्री स्टोरेज सिस्टम भी नहीं होता था। मतलब जो भी शिपमेंट आते, उन्हें कैटेगरी के हिसाब से वेयरहाउस के कोने में ले जाकर रख दिया जाता था, मगर उनका कोई भी रिकॉर्ड सिस्टम या रजिस्टर में नोट नहीं किया जाता था। और यही वो वजह थी जिसकी वजह से एयरपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इस चोरी का इतने सालों बाद पता चला। POLICE को भी इस चोरी की खबर इतनी देर से मिली कि उन्हें लगने लगा कि अगर चोरी का कोई सबूत भी होगा तो वो भी अब तक गायब हो चुका होगा। और POLICE के हाथ भी कुछ नहीं लग रहा था। तब POLICE ये फैसला करती है कि वो अब सीधे कार्गो टर्मिनल के वर्कर्स से पूछताछ करेगी। मगर वहाँ काम करने वाले वर्कर्स सालों से एक साथ काम कर रहे थे और अब वो एक फैमिली, एक गैंग की तरह बन चुके थे। POLICE ने जब उनसे घुमा फिरा कर सवाल किए, तब भी उन सबका जवाब एक जैसा ही होता। इस बात ने POLICE को बहुत परेशान कर दिया और इस पूछताछ से भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा। तब POLICE एक थ्योरी पर पहुँचती है कि एयरपोर्ट के अंदर एक पूरा क्रिमिनल गैंग इन चोरियों को अंजाम दे रहा है, वो भी बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से। POLICE को यह भी लगता है कि ये गैंग एयरपोर्ट के हायर अथॉरिटीज़ के साथ मिलकर इन चोरियों को अंजाम दे रहा है, इसीलिए उन्हें एयरपोर्ट के हर रास्ते, हर कैमरा एंगल और हर सिक्योरिटी चेक के बारे में पता है, जिसकी वजह से वो आसानी से बच निकलते हैं। और इस पूरी चोरी में सिक्योरिटी सुपरवाइज़र, मैनेजर और ट्रक ड्राइवर सब इनका साथ दे रहे हैं। मगर जब POLICE को चोर के बारे में पता चलता है, तब उनके पैरों तले ज़मीन सरक जाती है। ना तो ये चोर कोई सुपरवाइज़र या डायरेक्टर था जिसे एयरपोर्ट के चप्पे चप्पे के बारे में पता था, और ना ही कोई क्रिमिनल गैंग, बल्कि एक ट्रक ड्राइवर था जिसने इन सारी चोरियों को अकेले अंजाम दिया था। तो कौन था ये ट्रक ड्राइवर और कैसे इसने इतनी हाई सिक्योरिटी और इतने सिक्योरिटी कैमरास के बीच इन चोरियों को अंजाम दिया? इस ट्रक ड्राइवर का नाम था हो लामोंग, जो वियतनाम का रहने वाला था और सन 1980 में अपनी जेब में 50 डॉलर लेकर कनाडा के शहर टोरंटो आ गया था। उसका कनाडा आने के पीछे का बस एक ही मकसद था और वो ये था कि उसे जल्द से जल्द अमीर बनना था, फिर चाहे इसके लिए उसे कुछ भी करना पड़े। वो ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि अमीर बनने के लिए उसे लोगों से बहुत अच्छे कनेक्शन बनाने होंगे, इसीलिए वो जिससे भी मिलता उनसे बहुत प्यार से और मुस्कुरा कर पेश आता और इसीलिए उसकी दोस्ती लोगों से बहुत जल्दी हो जाती। कुछ समय बाद होलामोंग की मुलाकात टीरिजा से होती है। टीरिजा भी वियतनाम की ही रहने वाली थी और कनाडा आकर बस गई थी। कुछ ही मुलाकातों के बाद दोनों के बीच प्यार हो गया और उन दोनों ने शादी कर ली। शादी के बाद होलामोंग टीरिजा के साथ उसके घर में रहने लगा, जहां वो अपने सौतेले बेटे बेनी के साथ रहती थी। टीरिजा एक शिपिंग कंपनी में काम करती थी और उसी की मदद से होलामोंग को शिपिंग कंपनी में एक ट्रक ड्राइवर की नौकरी मिल गई थी, जिसका काम था पियर्सन एयरपोर्ट से कार्गो शिपमेंट अपने ट्रक में लोड करना और उन्हें शहर में उनके मालिकों तक पहुंचाना। और इसके लिए उसकी जो तनख्वाह तय हुई थी वो थी 1600 डॉलर पर महीना, जो कि होलामोंग के लिए एक बहुत छोटी रकम थी उसके सपनों के आगे।
होलामोंग जो कि सारे कार्गो का सामान खुद ही हर पते पर पहुंचाता था, इसीलिए उसे इस बात का अंदाज़ा बहुत अच्छी तरह हो गया था कि इन कार्गो शिपमेंट में जो भी सामान होता है, उनकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। और तब उसके दिमाग में इन कीमती सामान को चोरी करने का वो अनोखा तरीका आता है, जिसने पंद्रह साल तक पुलिस और एयरपोर्ट अथॉरिटी को नचा कर रख दिया। पर होलामोंग के लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि वो इन कार्गो में से अगर डायरेक्ट चोरी करता तो पकड़ा जाता और तभी वो फैसला करता है कि वो पियर्सन एयरपोर्ट के कार्गो टर्मिनल के अंदर जाकर वहाँ से चोरी करेगा। मगर ना तो उसके पास आईडी कार्ड था और ना ही वो उस एयरपोर्ट पर काम करता था और वहाँ बिना आईडी कार्ड दिखाए किसी को भी अंदर जाने नहीं दिया जाता था। और जो लोग वहाँ काम करते थे उन्हें अपना आईडी कार्ड हर समय अपने गले में पहन कर रखना होता था और इसी वजह से उसे अपना ट्रक लेकर उस वेयरहाउस के बाहर इंतज़ार करना पड़ता था, जहाँ वर्कर्स अंदर से कार्गो शिपमेंट लाते और उसके ट्रक में लोड कर देते। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि होलामोंग लोगों से कनेक्शंस बनाने में बहुत माहिर था और इसीलिए उसने वेयरहाउस में काम करने वाले वर्कर्स जो उसके ट्रक में सामान लोड करने आते थे, उनसे भी बहुत अच्छे कनेक्शंस बना लिए थे। इसके लिए उसने कई बार उन्हें छोटे मोटे तोहफे दिए और अपने घर पर उन्हें खाने के लिए भी बुलाया। इससे वर्कर्स और होलामोंग के बीच की दोस्ती काफ़ी गहरी हो गई। होलामोंग अपने कनेक्शन और दोस्ती बनाने के साथ साथ इस बात पर भी खास नज़र रखे हुए था कि इन वर्कर्स में से किसे सबसे ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है, किसकी सैलरी सबसे कम है और किसके सर पर लोन है जो उन्हें चुकाना है। क्योंकि वो ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि जो भी वर्कर्स इन हालात से गुजर रहे होंगे, वो बहुत आसानी से रिश्वत लेने के लिए राज़ी हो जाएँगे। एक सुबह एक वर्कर होलामोंग के ट्रक में कार्गो शिपमेंट लोड कर रहा था। तभी होलामोंग उसके पास जाता है और उससे कहता है कि वो बिना किसी को बताए उसके ट्रक में कुछ एक्स्ट्रा शिपमेंट लोड कर दे और बदले में वो उसे दो हज़ार डॉलर देगा। वो वर्कर उसकी ये बात सुनकर चौंक जाता है और चूँकि उसे उसकी तनख्वाह से ज़्यादा पैसे एक ही बार में मिल रहे थे, इसीलिए वो फ़ौरन इस काम के लिए राज़ी हो जाता है। वो वर्कर ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि कार्गो टर्मिनल इतना बड़ा है कि वहाँ से कुछ शिपमेंट गायब भी होते रहेंगे, तब भी किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। होलामोंग की चोरी का ये वो पहला कदम था जो उसने कामयाबी के साथ आगे बढ़ा लिया था। अब वो वापस अपने घर आता है और उस कार्गो शिपमेंट को खोलता है जो पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक सामान से भरा हुआ था और जिसकी कीमत लगभग एक लाख डॉलर थी। ये वो पहली चोरी थी जिसमें होलामोंग ने सिर्फ दो हज़ार डॉलर देकर एक लाख डॉलर का सामान गायब कर दिया था। अब होलामोंग के लिए जो सबसे बड़ा काम था वो ये था कि इन इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम को बेचना, जिसके लिए उसे ख़रीदार ढूंढना था। और फिर वो इस चोरी किए हुए सामान को कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकानों पर मार्केट से कम दाम में बेच देता है। और इसी तरह दोबारा वो फिर कुछ रिश्वत देकर एक कार्गो शिपमेंट अपने ट्रक में लोड करा लेता है, मगर इस बार उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स की जगह कपड़े निकलते हैं।
हालाँकि उनकी कीमत इलेक्ट्रॉनिक आइटम जितनी नहीं थी, मगर फिर भी उसने जो रिश्वत दी थी, उससे कई ज़्यादा का सामान उसमें था और वो उसे भी मार्केट से कम दाम पर लोगों को बेच देता है। और इसी तरह अब उसका ये चोरी का सिलसिला चल पड़ा था। इधर वो अलग अलग वर्कर्स को रिश्वत देकर कार्गो शिपमेंट गायब कराने लगा और उधर उसमें से निकलने वाले सामान को अलग अलग लोगों को बेचने लगा। इससे उसका नेटवर्क और उसकी पकड़ बहुत मज़बूत होती चली गई। अब उसके पास वर्कर्स की एक बहुत बड़ी टीम थी जो कार्गो टर्मिनल में रहकर उसके लिए काम कर रही थी। और यहीं से शुरुआत होती है होलामांग के एक मामूली ट्रक ड्राइवर से एक बहुत अमीर चोर बनने की। पर उसे अब भी एक बहुत बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था और वो ये था कि जो कार्गो शिपमेंट वो रिश्वत देकर गायब कराता था, वो बाहर से पूरी तरह सील पैक होते थे, जिसकी वजह से ये नहीं पता चल पाता था कि अंदर क्या है। कभी उसके अंदर कपड़े निकलते, कभी जूते तो कभी इलेक्ट्रॉनिक्स, और इसीलिए उसे हर बार अलग अलग नए खरीदार ढूँढने पड़ते थे, जिसकी वजह से उसे चोरी का माल बेचने में काफ़ी परेशानी हो रही थी। तब वो फैसला करता है कि अब वो टेरेसा, जो कि उसकी बीवी थी और उसके साथ शिपिंग कंपनी में काम करती थी, उसे अपनी इन चोरियों के बारे में बताएगा और उसे साथ लेकर काम करेगा। टेरेसा को साथ लेने के पीछे की वजह ये थी कि शिपिंग कंपनी के ऑफिस में टेरेसा जिस डिपार्टमेंट में थी, वहाँ कार्गो शिपमेंट के डॉक्यूमेंटेशन का काम होता था, जिससे ये आसानी से पता चल सकता था कि कौन सा शिपमेंट कब आने वाला है, कौन सी फ़्लाइट से आने वाला है, उसे कहाँ रखा जाएगा, उसमें क्या-क्या सामान है और उसकी कीमत क्या होगी। होलामोंग की बात सुनकर टेरेसा उसका साथ देने के लिए तैयार हो जाती है। अब होलामोंग ज़्यादातर कीमती शिपमेंट्स पर ही नज़र रखने लगा, क्योंकि उसे पहले से ही उनकी लोकेशन की खबर होती थी, जहां वो अपने बंदों को रिश्वत देकर उन कीमती शिपमेंट्स को निकलवा लेता था। और चूंकि उसे ये पहले से ही मालूम होता था कि उस शिपमेंट के अंदर क्या है, वो उनका सौदा पहले ही कर देता था। इसका मतलब ये था कि उसके हाथ में शिपमेंट आने से पहले ही वो बिक चुका होता था। अब होलामोंग का लालच बढ़ने लगता है और वो अब छोटे शिपमेंट्स के साथ साथ बड़े शिपमेंट्स भी गायब करने लगता है। जहां वो दिन भर में पहले एक या दो शिपमेंट चोरी करता था, अब वहीं तीन से चार शिपमेंट चोरी करने लगा। पर ज़्यादा शिपमेंट्स चोरी करने की वजह से उसे कई परेशानियां होने लगी। चूँकि बड़े शिपमेंट में सामान काफ़ी ज़्यादा होता था और इसीलिए उसे बेचने के लिए अब उसे और ज़्यादा ख़रीदारों की ज़रूरत थी और होलामोंग के लिए अब अकेले ये सब संभालना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। इसका मतलब ये था कि वो शिपमेंट तो ज़्यादा चुरा ले रहा था, मगर सही डिस्ट्रीब्यूशन और मैन पावर ना होने की वजह से वो उसे बेच नहीं पा रहा था। तब वो फैसला करता है कि वो अपनी बीवी के सौतेले बेटे बेनी को अपने साथ शामिल करेगा। बेनी होलामोंग के साथ काम करने के लिए तैयार हो जाता है और शिपमेंट के सारे सामान को बेचने और डिस्ट्रीब्यूशन की जिम्मेदारी संभाल लेता है। अब बेनी को ज़रूरत थी ऐसे ख़रीदारों की जो उससे पूरा शिपमेंट का सामान एक ही बार में ख़रीद लें, और इसके लिए उसने उन शिपमेंट्स के नकली बिल्स बनवाए और साथ ही साथ फर्जी नाम से अपने लिए विजिटिंग कार्ड्स भी छपवाए। अब वो जहाँ भी जाता शिपमेंट का सामान बेचने, वो वहाँ लोगों का विजिटिंग कार्ड देता और ये बताता कि वो एक शिपिंग कंपनी से आया है और उसका नाम जो यांग है, जिससे शॉप ओनर्स को ये यकीन हो जाता कि वो एक सही आदमी से सारा लीगल सामान ख़रीद रहे हैं।
हालाँकि बेनी इन सभी शिपमेंट के सारे सामान को बहुत बखूबी और बहुत सफाई से बेच रहा था, मगर उनके सामने जो सबसे बड़ी परेशानी खड़ी थी वो ये थी कि बार बार शिपमेंट चोरी करने की वजह से उनके पास इतना ज़्यादा सामान जमा हो गया था कि अब इसे रखने की जगह नहीं थी। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि शिपमेंट ज़्यादा चुरा लिए गए थे, मगर सही डिस्ट्रीब्यूशन न होने की वजह से वो बिक नहीं पाए थे। अब इस परेशानी से निपटने के लिए होलामोंग को एक बड़ी और सेफ जगह चाहिए थी जहां वो आसानी से सारा सामान रख सके और पुलिस भी उस तक ना पहुंच सके। इसीलिए वो दो घर खरीदता है जो एक दूसरे के अगल बगल होते हैं। एक घर में वो खुद रहने लगता है और दूसरे को वो स्टोरेज गोडाउन की तरह इस्तेमाल करने लगता है। होला मोंग ने जो दोनों घर लिए थे उनके अगल बगल और भी घर थे जहां उसके पड़ोसी उसे अक्सर स्टोरेज गोडाउन से सामान लाते ले जाते देखते। ये बात उन्हें बहुत अजीब लगती और वो ये सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर उनका पड़ोसी दिन रात यहाँ से क्या लाता ले जाता रहता है। होला मोंग को इस बात की भनक लग गई थी कि उसके पड़ोसी उसे शक की नज़र से देखने लगे हैं और तभी वो फिर से अपना पुराना पैतरा आजमाता है। वो एक एक करके अपने सभी पड़ोसियों के घर गया और उसने अपना इंट्रोडक्शन देते हुए उन्हें ये बताया कि वो पड़ोस में अभी नए नए रहने आए हैं और साथ ही साथ उनके लिए तोहफे भी लेकर गया। कुछ लोगों ने उससे पूछा भी कि उनके घर में शिपमेंट का सामान क्यों है, जिस पर उसने उन्हें ये बताया कि वो शिपिंग इंडस्ट्री में काम करता है और कभी-कभी वो अपने घर को वेयरहाउस के लिए इस्तेमाल करता है। चूँकि होलामोंग अपने पड़ोसियों से बहुत अच्छी तरह पेश आता था और उसकी ये वेयरहाउस वाली कहानी की वजह से पड़ोसियों का उस पर से शक ख़त्म हो जाता है। चूँकि होलामोंग के पास डिमांड और सप्लाई सही ना होने की वजह से उसके पास ख़रीदार कम थे और कार्गो शिपमेंट ज़्यादा, इसीलिए उसका दूसरा घर भी पूरी तरह से सामान से भर चुका था। और तब आता है नब्बे का दशक। ये वो दौर था जब अमेरिका में इंटरनेट दस्तक दे चुका था और इसी के साथ कुछ ऑनलाइन सेलिंग वेबसाइट्स भी इंटरनेट पर आ गई थी, जिनमें से एक थी ईबे डॉट कॉम। ईबे वो वेबसाइट थी जिस पर कोई भी दुनिया के किसी भी कोने से कोई भी सामान ख़रीद या बेच सकता था। ये वो दौर था जब वेबसाइट्स में रजिस्टर करने के लिए कोई आईडी प्रूफ की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। वेबसाइट्स की बस एक ही प्रायोरिटी होती थी, वो थी कस्टमर सेटिस्फैक्शन। इसके अलावा वो किसी और चीज़ पर ध्यान नहीं देते थे। और इसी का फ़ायदा उठाकर होलामांग ने ईबे पर अपना रजिस्ट्रेशन किया और मार्केट रेट से बहुत सस्ते दामों पर अपना चोरी किया हुआ सामान बेचने लगा। अब होलामोंग के पास कनाडा के साथ साथ पूरी दुनिया से ऑर्डर आने लगे, जिसकी पैकिंग और प्रोसेसिंग वो अपने स्टोरेज गोडाउन से करने लगा। और देखते ही देखते उसकी सेल एक महीने में पचहत्तर हज़ार डॉलर तक पहुंच गई। और इसी तरह वो ईबे पर अपना सामान कई सालों तक बेचता रहा। अब वो जितने भी कार्गो शिपमेंट चुराता वो सब बहुत आसानी से बिक जाते। ये चोरी पूरे पंद्रह सालों तक चलती रही और इसमें होलामोंग का सबसे ज़्यादा जिसने साथ दिया वो थे कार्गो टर्मिनल में काम करने वाले वर्कर्स। वो वर्कर्स भी इसीलिए इतने ज़्यादा वफादार थे क्योंकि इन पंद्रह सालों में होलामोंग ने उनके लोन्स चुकाए, उनके हॉस्पिटल बिल भरे और वक्त वक्त पर उनकी पैसों से भी मदद करता रहा। और फिर 21 नवंबर 2001 की सुबह टोरंटो के पुलिस स्टेशन में फ़ोन की घंटी बजती है। फ़ोन पर आदमी पुलिस को ये बताता है कि उसकी कंप्यूटर स्टोर में चोरी हो गई है। ये वो चोरी थी जिसका होल अमोंग से कोई लेना देना नहीं था, मगर इस चोरी ने होल अमोंग के पूरे चोरी के ऑपरेशन को पकड़वा दिया।
POLICE मौका वारदात पर पहुंचकर छानबीन शुरू करती है और देखती है कि ज़्यादातर उस स्टोर से हार्ड ड्राइव चुराई गई हैं। POLICE जब उन हार्ड ड्राइव्स के सीरियल नंबर के रिकॉर्ड्स को चेक करती है, तब वो सीरियल नंबर एयरपोर्ट से चोरी हुई हार्ड ड्राइव के सीरियल नंबर से मैच हो जाते हैं। ये वो वक्त था जब POLICE के हाथ सबसे बड़ी कामयाबी लग चुकी थी। अब POLICE उस स्टोर के मालिक से पूछताछ शुरू करती है कि उसने ये हार्ड ड्राइव्स कहाँ से खरीदी, जिस पर वो उन्हें ये बताता है कि उसने ये हार्ड ड्राइव एक जो यंग नाम के शख्स से खरीदी है, जो एक शिपिंग कंपनी से आया था। स्टोर का मालिक POLICE को जो यंग का कॉन्टैक्ट नंबर भी देता है। नंबर की छानबीन करने पर POLICE को ये पता चलता है कि जो यंग का नंबर किसी बैनी के नाम पर रजिस्टर्ड है। वही बैनी जो होलामोंग का सौतेला बेटा था। अब POLICE बैनी का फ़ोन सर्विलांस पर डालती है और उस पर कड़ी नज़र रखनी शुरू करती है। POLICE बेनी को उसके स्टोरेज वेयरहाउस से सामान निकालते हुए पकड़ लेती है और उस वेयरहाउस के अंदर बाकी सामान देखकर POLICE को ये समझते देर नहीं लगती कि यही वो सामान है जो पिछले पंद्रह सालों से पियर्सन एयरपोर्ट से चोरी हो रहा है। बेनी को हिरासत में लेने के बाद POLICE उससे सख्ती से पूछताछ करती है, जिसके बाद बेनी होलामोंग का नाम कबूल देता है। पर POLICE होलामोंग को रंगे हाथों पकड़ना चाहती थी, इसीलिए बजाय उसे गिरफ्तार करने के POLICE उस पर नज़र रखने लगी। POLICE ने उसे रंगे हाथों पकड़ने के लिए उसके ट्रक का पीछा किया, जहां वो शिपिंग कंपनी से एयरपोर्ट गया और वहां से कार्गो शिपमेंट अपने ट्रक में लोड करके लोगों तक पहुंचाए और चोरी किए हुए शिपमेंट अपने स्टोरेज वेयरहाउस में ले जाकर रख दिए। यही वो वक्त था जब POLICE होलामोंग के घर पर रेड मारती है और उसे और टेरेसा को चोरी के सामान से भरे वेयरहाउस के साथ गिरफ्तार कर लेती है। चोरी किए हुए शिपमेंट की तादाद देखकर POLICE हैरत में पड़ गई और साथ ही साथ POLICE को उनके घर से बहुत सारा कैश बरामद हुआ, जो उन्होंने बेड के अंदर, सोफे में, सीढ़ियों के बीच और बेनी के रूम में छुपा रखा था। उस बरामद हुए कैश की कुल रकम 1.2 मिलियन डॉलर निकली। अब होलामोंग, टेरेसा और बेनी तीनों पर चोरी करने का और चोरी का सामान रखने का केस दर्ज होता है। ट्रायल से पहले होलामोंग POLICE से ये कहता है कि वो अपना जुर्म कबूल लेगा और बाकी चोरी का सामान बरामद करने में भी कोऑपरेट करेगा, मगर बदले में उन्हें टेरेसा और बेनी को छोड़ना होगा। वो POLICE के सामने अपना जुर्म कबूलता है, चोरी का सामान बरामद करवाता है और उससे कमाए हुए तीन मिलियन डॉलर भी वापस कर देता है। उसके इस कोऑपरेशन की वजह से POLICE टेरेसा और बेनी को छोड़ देती है और होलामोंग की सज़ा भी बारह सालों से घटाकर दो साल कर दी जाती है। ये थी कहानी उस शातिर चोर की जो POLICE और एयरपोर्ट अथॉरिटी की आंखों में पंद्रह सालों तक धूल झोंक कर चोरियां करता रहा। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।